दोस्तों आज इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूं Amazfit G T S two mini band का। बताने वाला हूं कि इस डिवाइस के क्या क्या फीचर्स हैं, इस डिवाइस के साथ क्या क्या चीज़ें आपको मिलता है। तो चलिए without wasting any more time let's get started. दोस्तों सबसे पहले मैं इस बैंड को अनबॉक्स कर लेता हूं। इस डिवाइस को मैंने अमेज़न से परचेज किया था, तो फटाफट मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूं। ये देखिए, ये बैंड ऐसे एक बॉक्स के साथ आता है। काफ़ी प्यारा सा बॉक्स है। बॉक्स के ऊपर ज़्यादा डिटेल नहीं है, तो मैं बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, बॉक्स के अंदर कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। तो मैं पहले इसको हटा लेता हूँ और बैंड को साइड कर देता हूँ। और इसमें आपको मिल जाता है ये चार्जिंग केबल और साथ ही मिलते हैं ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल्स। तो बॉक्स के अंदर आपको कुल मिला के एक चार्जर मिल जाता है, इंफॉर्मेशन बुकलेट मिल जाता है और आपको जो मेन डिवाइस जो आपका बैंड है वो देखने को मिल जाता है। सबसे पहले इस डिवाइस के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में बात कर लेते हैं। ये device one point five five inch के एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है, तो काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले इस डिवाइस के साथ आपको मिलता है। राइट हैंड साइड में आपको एक बटन मिल जाता है जिसका यूजेस मैं आगे वीडियो में डिस्कस करूंगा। बटन के नीचे ही आपको एक माइक्रोफोन देखने को मिलता है जिसके मदद से आप अमेज़न एलेक्सा वगैरह यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा डिवाइस में आपको कोई भी फिजिकल बटन देखने को नहीं मिलेगा। पीछे की तरफ आपको डिवाइस में सेंसर्स मिल जाते हैं जो कि activity tracking, heart rate tracking इन सब के लिए यूज़ होता है। और साथ ही आपको चार्जिंग जो पॉइंट्स हैं वो मिल जाता है। इस डिवाइस का जो चार्जिंग एडाप्टर है वो इन पॉइंट्स के साथ अटैच हो जाता है। इस डिवाइस में आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स मिल जाता है जिसका क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम है और ये रिप्लेसेबल है, तो आप मार्केट से दूसरे स्ट्रैप्स खरीद के आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने चॉइस के हिसाब से, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। इस डिवाइस में आपको इनबिल्ट जी पी एस मिल जाता है जिसके मदद से आप अपने एक्टिविटी को आपके बैंड से ही ट्रैक कर सकते हो। अगर आपके डिवाइस में जी पी एस नहीं होगा तो उस केस में आपको ट्रैक करने के लिए मोबाइल को अपने साथ रखना होगा, लेकिन क्योंकि इस डिवाइस में जी पी एस इनबिल्ट है इसीलिए आप अपने एक्टिविटी को मोबाइल के बिना भी ट्रैक कर सकते हो। अगर मैं बैटरी लाइफ के बारे में बात करूं तो यहाँ पे आपको to twenty M A H का बैटरी मिल जाता है। अगर आप हैवी यूजेस नहीं करते हो तो अराउंड फोर्टीन डेज के आसपास आपको बैकअप मिल जाता है, लेकिन प्रैक्टिकली अगर मैं बोलूँ तो ये डिवाइस आपको टेन डेज के अराउंड आराम से बैकअप दे देता है। लेकिन अगर आप डिवाइस को यूज़ करते रहते हो या फिर कंटिन्यूअस हार्ट मॉनिटरिंग ऐसे कुछ ऑप्शंस का यूज़ करते हो तो आपको जो बैटरी बैकअप है वो थोड़ी सी कम मिल जाएगी, लेकिन काफ़ी डिसेंट बैटरी है। आपको बैटरी के मामले में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो अभी बात कर लेते हैं इस डिवाइस की जो इंटरफेस है उसके बारे में।
सबसे पहले आपको यहाँ पे ये जो स्क्रीन है वो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप अलग अलग वॉच फेसेस सिलेक्ट कर सकते हो। ये देखिए, बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे चार वॉच फेसेस आपको मिल जाएंगे और आप जब इसको अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट करोगे काफ़ी सारे वॉच फेसेस आप डाउनलोड कर सकते हो और आप अपने पसंद के हिसाब से उसको यूज़ कर सकते हो। मेन स्क्रीन से जैसे ही आप ऊपर की तरफ स्लाइड करोगे तो यहाँ पे आपको आपके सारे नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। नोटिफिकेशंस आप अपने मोबाइल से कस्टमाइज़ कर सकते हो कि किन किन ऐप का नोटिफिकेशंस आप इस डिवाइस में चाहते हो। उसी तरह से अगर आप मेन स्क्रीन से ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड करोगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग्स देखने को मिल जाता है। ओके, अलार्म देखने को मिल जाता है। इस डिवाइस के साथ आपको ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाता है। और अगर आप मेन स्क्रीन से लेफ्ट टू राइट स्लाइड करते हो तो यहाँ पे आपको एलेक्सा देखने को मिल जाएगा, जहाँ से आप वॉइस कमांड वगैरह दे सकते हो। और उसी तरह से अगर आप राइट टू लेफ्ट स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग जो एप्लीकेशंस हैं वो मिल जाएगा। Heart rate sensor, S P O two monitor, stress monitoring, okay, P I, ये अलग अलग आप इस तरह से कस्टमाइज करके रख सकते हो। ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। वही अगर आप इस बटन को क्लिक करते हो तो ये देखिए ये मेनू आपको मिल जाता है, जहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि activity goal, P I, heart rate, sleep, workout. अगर आप वर्कआउट में क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको सारे जो एक्टिविटीज़ हैं वो यहाँ पे मिल जाते हैं। अराउंड सेवेंटी अलग अलग एक्टिविटी को आप यहाँ से ट्रैक कर सकते हो। ओके, तो मोर स्पोर्ट्स में जाके आप देखिए और बहुत सारे ऑप्शंस हैं। वर्कआउट हिस्ट्री भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो ये देखिए आप अपने वर्कआउट हिस्ट्री को यहाँ से ट्रैक कर सकते हो। ओके, उसी तरह से आप यहाँ से S P O two monitor कर सकते हो, स्ट्रेस मॉनिटरिंग कर सकते हो। लेडीज़ के लिए यहाँ पे साइकिल ट्रैकिंग अवेलेबल है, अलार्म अवेलेबल है। सेटिंग्स में आप इस डिवाइस को अलग अलग तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हो कि किस तरह से आप चाहते हो कि इस डिवाइस ऑपरेट करे, कितना ब्राइटनेस रहे, या फिर डिवाइस का फेस सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, ऐसे अलग अलग सेटिंग्स आपको इस डिवाइस के साथ मिल जाएगा। ओवरऑल एक काफ़ी कॉम्पैक्ट एंड पावरफुल डिवाइस है। अभी देख लेते हैं कि इस डिवाइस के Mobile interface में क्या क्या चीज़ें आपको मिलता है, क्या क्या चीज़ आप Mobile interface से कर सकते हो, वो भी हम लोग इस वीडियो में देख लेते हैं। मोबाइल से एक्सेस करने के लिए आपको प्ले स्टोर से जैप ऐप को डाउनलोड करना होगा और बैंड को मोबाइल से ब्लूटूथ के थ्रू से आपको कनेक्ट करना होगा। जैसे ही आप ऐप को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपके सारे हेल्थ रिलेटेड इंफॉर्मेशंस मिल जाते हैं, कितने स्टेप्स आपने लिए हैं, कैलोरी आपने कितना बर्न किया है, स्लीप क्वालिटी किस तरह का है, और इन सारे इंफॉर्मेशन को आप ट्रैक कर सकते हो। ओके, अगर आप प्रोफाइल में क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप अपने बैंड का नाम आपको दिखाई देगा। ओके, और जैसे ही उसमें आप क्लिक करते हो तो देख सकते हैं यहाँ पे स्टोर का ऑप्शन है और यहाँ से आप सारे जो वॉच फेसेस हैं आप एक्सेस कर सकते हो और अपने पसंद के हिसाब से आप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करोगे ये ऑटोमेटिकली आपके डिवाइस के साथ सिंक्रोनाइज हो जाता है। ओके, उसके साथ देखिए health monitoring का अलग अलग ऑप्शन है यहाँ पे। ओके, उसी तरह से ऐप सेटिंग्स आपको मिल जाता है। अगर बैंड आपने कहीं रख दिया हो और आप भूल गए हैं तो इस ऐप का यूज़ करके आप बैंड को खोज सकते हैं, फाइंड वॉच का जो ऑप्शन है उसको यूज़ करके। ओके, इस तरह से आपको इस डिवाइस में बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। ओके, जैसे ही आप एंजॉय का ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पे आपको alarm clock, find device, watch faces, okay, incoming calls का अलर्ट मिलेगा। ऐसे काफ़ी सारे यूज़फुल अलर्ट्स आपको आपके डिवाइस में ही मिल जाएगा। तो ओवरऑल एक काफ़ी प्रीमियम डिवाइस है। इस डिवाइस को आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो आपके हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए या फिर एक्टिविटी ट्रैकिंग के लिए। उसके अलावा भी आपके जो नोटिफिकेशंस वगैरह को ये काफ़ी अच्छी तरह से हैंडल कर लेता है। अगर इस डिवाइस से रिलेटेड और कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूँगा। अभी के लिए बस इतना ही और मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay safe and bye bye.